नमस्कार मेरा नाम है उपवुदी राजा मैं चैरोकार ब्रीडर वास्तु एक्सपट और निम्रोलोजिस को बात करते हैं आज 5 ओगस्ट की 12 की 12 राश्यों के लिए कैसा रहेगा सबसे पहले जानते हैं मेश राश्य के बारे में नौकरी वेविसाय में आगे बढ़ने के मुखे आज का दिन आपको मिल सकते हैं बात करते हैं विषव राश्य की आज आप खुश रहेंगे और विदेश की यात्रा के योग बनते हुए नजराते हैं आज का दिन कोई new चीज आपको पता चल सकती है यात्रा के regarding कोई वीजा अगर आपका नहीं लगा तो आज का दिन लगता हुआ नजर आता है बात करते हैं मित्वन राशी की रिष्टिदारों के घर जा सकते हैं और आपको लाब मिल सकता है आज का दिन आप अपने रिष्टिदार अपनों के घर में घूमते हुए नजर आता है बात करते हैं करकराशी की सरकारी करमचारी का ट्रांसफर हो सकता है अगर आप कोई सरकारी करमचारी है या आप कोई सरकारी जॉब करते हैं सरकार से related कोई भी जॉब करते हैं तो उसमें changes हो सकते हैं आज का दिन आपका transfer हो सकता है या कहीं आप जाते हुए नजर आते हैं बात करते हैं सिंग राशी की कई हद तक आज का दिन आपके लिए सुख देता हुआ नजर आता है पर समय आपके अनुकूल चल रहा है बात करते हैं कन्या राशी की यात्रा का मौका मिलता हुआ नजर आ रहा है समय शुब हैं आपके लिए शत्रू का नाश होगा बात करते हैं तुला राशी की तुला राशी की बात करूं तो जो छुपे हुए शत्रू होते हैं उनसे आपको साफदान रहने की जरूरत है आपको नुकसान पहुचा सकते हैं बात करते हैं व्रिष्चिक राशी की बात करूं तो आज अपने शत्रूं को समाप्त करने के लिए शत्रूं को देख करें कहते हैं किसी को अभास हो जाता है कोई मेरे लिए कुछ खराब कर रहा है ऐसा अभास आज आपको होगा लेकिन आपका कोई कुछ नहीं बिगार पाए राशी की, शादी पक्की हो सकती है, कोई सगाई हो सकती है, कोई option आपके लिए आज का दिन आ सकता है, जो आपके लिए बहतरी हो, बात करते हैं कुम्ब राशी की, कुम्ब राशी की बात करूं तो मुझे ऐसा दिखाई देता है, आज का दिन आप कोई नई चीज ले सकते है आज का दिन किसी नई चीज में इंवेस्ट कर सकते हैं खास तोर पर अपने परिवार के लिए बात करते हैं मीन राशी की मीन राशी की बात करूँ तो आज का दिन आपका दिमाग बहुत तेजी से धोड़ेगा और जो टार्गेट बनाएंगे उसको अचीव कर लेंगे ये था बारा की बारा राशीयों का हाल मैं फिर जुड़ूँगी आपके साथ अगली राशी फल लेकर अगली राशीया लेकर अगले दिन के साथ तब तक मुझे दीजिए इजाज़त दिने में